सर्वेभ्यो नमः। Devvani sanskritam YouTube channel में आप सभी संस्कृत प्रेमियों का हार्दिक अभिनंदन है। मित्रों, छोटी सी सूचना आप सभी के लिए हम दे रहे हैं। आशा है आप इस सूचना का लाभ अवश्य लेंगे और लाखों लोगों को भी इस सूचना का लाभ दिलाने में अपना सहयोग प्रदान करेंगे। मित्रों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पाणिनीय व्याकरण पाणिनीय व्याकरण की दो धाराएँ हैं। एक धारा है जिसको बोलते हैं प्राचीन व्याकरण। प्राचीन व्याकरण की एक धारा है जिसको आर्ष व्याकरण भी बोलते हैं, और एक है पाणिनीय व्याकरण की दूसरी धारा है नव्य व्याकरण। नव्य व्याकरण। प्राचीन व्याकरण को हम निरंतर पढ़ा रहे हैं, आद्योपांत पढ़ाना है। अष्टाध्यायी पद्धति से हम आपको निरंतर अध्ययन करा रहे हैं। आप YouTube channel पर हजारों वीडियो देख सकते हैं और हमने नव्य व्याकरण का भी कुछ पार्ट पढ़ाया हुआ है। अब ये चैनल संपूर्ण भारत देश के अंदर प्रसारित और प्रचारित हो चुका है। हजारों लोग जुड़ चुके हैं, देश विदेश से भी जुड़ चुके हैं। व्याकरण है, महर्षि पाणिनि का ही व्याकरण है, उसकी दो धाराएँ हैं। एक धारा को हम निरंतर पढ़ा ही रहे हैं, जो मैंने बता दिया प्राचीन व्याकरण। अब दूसरी धारा को भी पढ़ाना हम प्रारंभ कर रहे हैं, जिसका मुख्य ग्रंथ है सिद्धान्तकौमुदी। अनेक पाठक इस ग्रंथ को पढ़ना चाहते हैं। ये एक पुस्तक नहीं है, कई भागों में है। तो हम इसको आरंभ से पढ़ाना प्रारंभ करेंगे। सबसे पहले इसके अंदर आपको संज्ञा प्रकरण, संज्ञा प्रकरण है, ठीक है।
तो जो भी पाठक पढ़ना चाहते हैं, हमारी सभी कक्षाएँ निःशुल्क होती हैं और गुणवत्ता की दृष्टि से सबसे अच्छी होती हैं। ध्यान रखेंगे, निःशुल्क का अर्थ ये नहीं है कि हम कोई बेगार कर रहे हैं, गुणवत्ता में कोई गिरावट कर रहे नहीं। गुणवत्ता हमारी सबसे अच्छी होती है, परंतु संस्कृत भाषा के प्रचार प्रसार के लिए हम सभी कक्षाओं का निःशुल्क प्रबंधन करते हैं। तो जो भी पाठक महानुभाव सिद्धान्तकौमुदी को आद्योपांत पढ़ना चाहते हैं, क्रम से पढ़ाएँगे। देखिए, हम जिस भी शास्त्र को पकड़ते हैं उसको क्रम से पढ़ाते हैं पूरा, ठीक है। अब इसको भी पकड़ रहे हैं तो धीरे धीरे इसको भी पूरा कर देंगे। करोड़ों लोग पढ़ने वाले हैं, पढ़ाने वाले नहीं मिलेंगे आपको, और यूट्यूब चैनल पर तो मिलेंगे ही नहीं मित्रों, ठीक है। और हमारी ये थोड़ी सी विशेषता है कि हम नव्य व्याकरण को भी अच्छी गुणवत्ता के साथ अपने पाठकों को पढ़ाने में समर्थ हैं और प्राचीन व्याकरण को भी अच्छी प्रकार से पढ़ाने में समर्थ हैं। इसलिए हमने विचार किया कि चलो दोनों ही पढ़ा देते हैं, दोनों प्रकार के पाठकों का कल्याण हो जाए, ठीक है। जो भी पाठक इस कक्षा में भाग लेना चाहते हैं वे सभी devvani sanskritam YouTube channel को सब्सक्राइब करके घंटी को, बेल को ऑन अवश्य कर लें, क्योंकि कक्षा का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके और आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो। सभी कक्षाएँ आप अच्छी प्रकार से पढ़ के संस्कृत के प्रकांड विद्वान बन जाएँ, विदुषी बन जाएँ, ठीक है। तो ये सूचनाएँ अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कर दीजिएगा। हमारा उद्देश्य कोई पैसा कमाना नहीं है, हम तो और संस्कृत के अपने लोगों को सहायता करने के लिए तत्पर रहते हैं, ठीक है। चलिएगा, ये सूचना थी। जो भी पढ़ना चाहे यूट्यूब चैनल से जुड़ जाएँ। सभी को सादर अभिनंदन, सादर वंदन, सर्वेभ्यो नमः।